Good morning my dear friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स आप लोगों से मेरे गार्डन की जो आन बान शान है, जो प्लांट, और जिस प्लांट के बिना मैं समझती हूँ मेरा गार्डन हमेशा अधूरा रहा है और मैं उस प्लांट को कभी भी अपने गार्डन से जाने नहीं देती हूँ, तो इतना लगाव है मुझे उस प्लांट से। तो आज उसी प्लांट के बारे में मैं केयर टिप शेयर करूंगी और वीडियो देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि कौन सा प्लांट है जिनका जिक्र मैं हमेशा अपने हर वीडियो में करती हूँ। वो प्लांट है coleus. और ख़ास तौर पे अभी समर सीजन है तो समर सीजन में यदि आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर सक, कर सकते हैं और ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं और आपका गार्डन जो है बहुत ही खूबसूरत दिख सकता है। बहुत इजी टू ग्रो और ज़्यादा मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ज़्यादा Fertilizer की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, वो है coleus. तो आज फ्रेंड्स मैं coleus के बारे में ही आप लोग से केयर टिप शेयर करूंगी और अपने पास जितने भी coleus के प्लांट है वो सारे प्लांट आज आपको दिखाऊंगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए लगभग तीन इंच के पॉट में मैंने लगाया है coleus और कितना बूसी हो गया है, कितना घना हो गया है। तो आज इसकी पूरी केयर बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं अपना प्लांट दिखाती हूँ और देखिए ये बहुत सारे प्लांट मैंने यहाँ पर रखे हैं। तो मैं आज गिनकर भी बताऊंगी कि कितने कलर वाले पत्तियों वाले मेरे पास coleus के प्लांट हैं। बहुत इजी से ग्रो हो जाते हैं। तो सबसे पहला प्लांट ये मैरून कलर वाला है, देखिए इनकी पत्तियां कितनी खूबसूरत है। सेकेंड प्लांट ये ग्रीन वाला है जो आंखों को तो बहुत सुकून देता है। और ये तीन नंबर और ये चार नंबर और ये पाँच और यहाँ पर आगे और देखिए बहुत ही खूबसूरत छः और ये पत्ती वाला देखिए सात हो गया और लगभग मेरे पास दस ग्यारह हैं और ये आठ और ये पत्ती देखिए कितनी खूबसूरत है, ये नौ और यहाँ पर और भी है फ्रेंड्स, ये दस और एक और भी है आगे है, मैं वो वीडियो में आगे आपको दिखाती हूँ। ये है ग्यारह और एक और पत्ती है लेकिन पता नहीं कहाँ रख दी हूँ, दिखाई नहीं दे रहा है। तो लगभग ग्यारह बारह प्लांट है मेरे पास coleus के। यहाँ पर है देखिए ये है, ये है बारहवां प्लांट। तो मेरे पास बारह coleus के प्लांट है जिनकी पत्तियां अलग अलग डिज़ाइन की है और लगता है इस पर कैटरपिलर हो गया है, मुझे ऐसा दिखाई दिया छोटा सा। इनकी पत्तियां देखिए, पत्तियों में आप समझ जाइए कि यदि इस तरह के छेद बने होते हैं तो ज़रूर कैटरपिलर आसपास कहीं ना कहीं होंगे या पत्तियों के पीछे होंगे। तो मैं भी अभी ढूंढने लगी हूँ वीडियो बनाते बनाते और पा भी गई। <laughs> तो देखिए मैंने फेंक दिया है उसे बाहर। और इस तरह की पत्तियाँ होती है। और इस समय फ्रेंड्स आप सारे प्लांट में इंसेक्टिसाइड अप्लाई ज़रूर कीजिए, मैं भी करूँगी लेकिन बारिश की वजह से मैं कर नहीं पा रही हूँ। तो देखिए कितना खूबसूरत लगता है। यदि आपने coleus के लगभग पाँच प्लांट भी ऐड कर लिए तो उसकी कटिंग ले लेकर आप ढेरों प्लांट तैयार कीजिए और आपका गार्डन जो है बहुत खूबसूरत दिखेगा।
मैं देखिए इतने सारे मैंने कटिंग से सारे प्लांट जितने भी मैंने दिखा रही हूँ आपको, सारे प्लांट मैंने कटिंग से तैयार किए हैं और लगभग इतने ही प्लांट मैं फिर से तैयार करके मैंने रख लिए हैं। तो coleus को आपको यही करना है, जब भी प्लांट आपके बड़े होते हैं जैसे ही तो थोड़ा लेंदी से हो जाते हैं तो उस प्लांट को आपको हटाना है और उनकी ऊपर की टिप वाली जो कटिंग है उसको आपको ढेरों कटिंग लेनी है और लगानी है। तो चलिए बताती हूँ कि कैसे कटिंग लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने मिट्टी लिया है, हाफ पार्ट मिट्टी और हाफ पार्ट सेंट, और मैंने इतने सारे कटिंग लेकर मैं आ गई हूँ। तो लगभग तीन से चार इंच की कटिंग लीजिए, ज़्यादा लंबी कटिंग नहीं लेनी है और नीचे से दो पत्ती रिमूव कर देनी है। मैं लगभग पाँच छः कलर की मैं लेकर आई हूँ और हमेशा मैं ऐसे ही करती हूँ, जैसे ही मेरे प्लांट बड़े होते हैं और थोड़े ख़राब से दिखने लगते हैं। एक ही प्लांट साल भर नहीं चलता coleus का, तो आपको कटिंग लगाते रहनी है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके लिए कोई सीजन आपको नहीं देखना है, जब आपका मन तब आप कटिंग लगा सकते हैं और तब ग्रो भी ग्रो हो जाती है। तो देखिए इस तरह से आपको कटिंग ले लेनी है और इनकी कटिंग फ्रेंड्स लगभग चार से पाँच दिनों में रूटिंग आ जाती है, उनमें उनमें जड़ें बन जाती है। और ज़्यादा मैं ताम झाम नहीं करती हूँ, मैं कोई रूटिंग हार्मोन नहीं लगाती हूँ और ना ही एलोवेरा जेल, ना हल्दी, ना फंगिसाइड, किसी का भी इस्तेमाल नहीं करती हूँ मैं। मैं डायरेक्ट इनकी कटिंग लगाती हूँ। और coleus की कटिंग जो है बहुत ही इजी टू ग्रो है, इसी वजह से मैं कह रही थी कि मेरे गार्डन की ये शान है। और ख़ास तौर पर जो गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं, करना चाहते हैं, उनके लिए तो बेस्ट है coleus का प्लांट, क्योंकि इसमें कोई तामझाम नहीं है। बस आप कटिंग लीजिए, हाफ पार्ट मिट्टी हाफ पार्ट सैंड लीजिए, उसमें वाटरिंग कर दीजिए और इस तरह की कटिंग ले लेकर आप ढेरों कटिंग तैयार कर सकते हैं और अपने गार्डन में बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। बार बार नर्सरी से पौधे लाना और अपने गार्डन को सजाना, ऐसा तो मुझे नहीं लगता किसी को करना चाहिए। हाँ, वो प्लांट ज़रूर खरीद कर लाओ जो आपके गार्डन में नहीं है, लेकिन जो प्लांट कटिंग से लगते हैं उनको आप कटिंग से ग्रो कीजिए, एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार कीजिए और अपने गार्डन को बड़ा भी बना सकते हैं, खूबसूरत भी बना सकते हैं। तो इसकी अपडेट मैं आप लोग को दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, आज से लगभग चार या पाँच दिनों के बाद, कि इनमें रूटिंग हुई है कि नहीं हुई है। और भी मैंने कटिंग अपने गार्डन में लगाए हैं, उसको मैं अभी आपको दिखाऊंगी, उनमें रूट्स आई हैं कि नहीं आई हैं। और लगभग चार से पाँच दिन ही हो रहे हैं, मुझे ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लगभग चार पाँच कटिंग लगाई है और इनको मैं निकाल कर आपको दिखाती हूँ। आसानी से ये बहुत जल्दी इनमें रूटिंग आ जाती है, तो आप देख ही सकते हैं कितनी जल्दी। और इस प्लांट को लगभग मुझे चार से पाँच दिन हो रहे होंगे, पाँच दिन भी नहीं हुए हैं, और देखिए कितनी अच्छी रूटिंग इसमें हुई है। तो इसे आप हाफ पार्ट मिट्टी और हाफ पार्ट सैंड में भी लगा सकते हैं, रेत में, या फिर तो पूरा रेत है ना तो रेत में पानी डाल दीजिए और उसमें लगाइए। रेत में बहुत जल्दी सक्सेस मिलती है कटिंग जो है coleus की। तो इस तरह से कटिंग लगा सकते हैं। अपने प्लांट को बूसी कैसे बनाना है तो उस पर कैसे करना है आपको, देखिए ऊपर की जो टिप है इसकी दो दो पत्तियां आपको निकाल देनी। ये वाली देखिए इस तरह से मैं नेल्स की मदद से कर रही हूँ, आप चाहें तो सीजर की मदद से भी कर सकते हैं।
और कैंची की मदद से आप हटा सकते हैं दो दो पत्ती। इस तरह से आप पत्तियां हटाएंगे तो यहाँ से क्या होगा, दो दो ब्रांच और नए आएंगे, जिससे कि आपका प्लांट जो है अच्छा घना हो जाएगा। तो पिंचिंग मेथड से ही हम अपने प्लांट को, किसी भी प्लांट को घना बनाते हैं। तो चलिए वीडियो में बात करते करते मैं पिंचिंग मेथड आपको बताती हूँ और दिखाती भी हूँ और साथ ही साथ अपने <laughs> प्लांट की पिंचिंग भी कर देती हूँ। तो समय की कमी की वजह से ही मैं भी कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि मेरे प्लांट भी काफ़ी बड़े-बड़े हो जाते हैं और मैं पिंचिंग नहीं कर पाती हूँ और वीडियो के दौरान ही कर देती हूँ, आज समय मिला है तो। तो देखिए इस तरह से मैं दो दो पत्तियाँ मैं निकाल रही हूँ। आप भी इस तरह की ऊपर की टिप दो पत्ती निकालिए, जिससे कि क्या होगा, आपका जो प्लांट है वो काफ़ी अच्छा घना हो जाएगा। तो चलिए ये तो बात हो गई घना करने की और मिट्टी के बारे में बात कर लिए कि कैसे जगह पर प्लेस करना है। तो फ्रेंड्स इसे आप जो है डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। इनडायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे तो इनकी पत्तियां सिर्फ हरी हरी होंगी और ये वाला प्लांट तो हरा है तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जो कलरफुल पत्तियों वाले coleus के प्लांट हैं उनमें कलर्स नहीं आते हैं तो और ज़्यादा बढ़ते भी नहीं हैं, लंबे लंबे से हो जाते हैं। तो इसे आप डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं या फिर ऐसे जगह भी प्लेस कर सकते हैं जहाँ पर तीन से चार घंटे की धूप इनको मिले, तो ऐसे जगह पर रखना है। पानी का विशेष ध्यान देना है। coleus को ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है। ज़्यादा पानी कहने का मतलब है कि भर भर के पानी आपको नहीं देना है, गमले की मिट्टी चेक करके ही देना है, नहीं तो ज़्यादा वाटरिंग से भी ये प्लांट ख़राब हो जा हो जाता है। इनकी रूट्स जो है ख़राब हो जाती है और प्लांट जो है गल के ख़राब हो जाता है। थोड़े से ये आपको केयर करनी है, आपको गमले की मिट्टी चेक करके ही एक से दो इंच की मिट्टी जब सूख जाए तो आपको देनी है पानी। और एक ये भी बात है कि जब इनको पानी की ज़रूरत पड़ती है ना तो इनकी पत्तियां जो है नीचे की ओर झुक जाती हैं, मुरझा सी जाती हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि इनको पानी देना है। वैसे तो आप चेक कर करके देते रहिए पानी। तो पानी की बात हो गई, कैसे जगह पर प्लेस करना है ये भी बात हो गई। फर्टिलाइज़र के बारे में बात कर लेते हैं। तो मैं इनको फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र वर्मी कंपोस्ट देती हूँ महीने में एक बार, ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फिर मिलती हूँ, बाय बाय।